जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। आज के समय में क्या कोई इतना क्षमतावान है? क्या किसी तांत्रिक के पास, किसी साधक के पास इतनी बड़ी सिद्धियां हैं, इतना बड़ा कोई उनके पास मंत्र की शक्ति है, तंत्र की शक्ति है, जिससे कि वह किसी के देवी देवता को या किसी भी देवी देवता को बांध सकता है? रामायण काल में हम सभी देखते हैं कि इंद्रजीत जो है वो पंच देवों को, यानी कि जो अग्नि देव हैं, वरुण देव हैं, यमराज हैं, इन सभी देवों को अपने शक्तियों से बांध दिया करता था। उसके पास ऐसी क्षमता थी कि वो बांध देता था। तो क्या आज के समय में ऐसी किसी के पास क्षमता है कि ऐसी शक्तियों को कोई बंधन में डाल दे या बांध दे? इंद्रजीत का नाम इंद्रजीत इसलिए पड़ा था क्योंकि वह पास से स्वयं जो है भगवान इंद्र को भी बांध करके लेके चला आया था। तो उस समय तुम जानते हैं, यानी कि शक्तियाँ होती तो हैं, ये कंफर्म है, लेकिन क्या अभी के समय में यह संभव है कि किसी की शक्ति को बांधा जाए, कोई ऐसे बड़े महाशक्ति को बांध दिया जाए? तंत्र के क्षेत्र में यह चीज़ आता है क्योंकि जब भी हम किसी को दिखाते सुनाते हैं तो ये बात आती है ना कि आपके घर के देवी देवताओं को बांध दिया गया है। तो ये क्या होता है एक्चुअली में, ये है क्या, इसके पीछे का कोई टेक्निकल, कुछ साइंटिफिक रीजन्स है, कुछ तरीका है, वो क्या है, उसको आज हम लोग थोड़ा डिटेल से देखेंगे। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। अगर आप लोग इस क्षेत्र में जिज्ञासु हैं, इस क्षेत्र के आपको जानकारी चाहिए तो आप अवश्य सुनें पूरे इस वीडियो को। उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, आपको कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट करें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां हमारे साथ जुड़ सकते हैं। दूसरा चैनल सिद्ध साबरी विद्या का लिंक दिया है, आप उस चैनल को भी विजिट करें, वहां पे अनेकों अनेक जानकारियां तंत्र संबंधी, साबर मंत्रों से संबंधित विशेष करके दी जाती रहती हैं। तो बात आता है कि देवी देवताओं को आखिर बांधने में सक्षम कौन हो सकता है? क्या एक मनुष्य में इतनी क्षमता हो सकती है कि वो किसी शक्ति का बंधन कर सके? सामान्य रूप से जो प्रचलन में है, जो कहावत है, जो हम कहते हैं बोलचाल बोलचाल की भाषा में कि फलाने के देवता को बांध दिया गया है या फलाने की शक्ति को बांध दी गई है, फलाने की सिद्धि को बांध दी गई है, वास्तव में वह क्या होता है, इस चीज़ को समझिए। एक सामान्य साधक है, उसने साधना आरंभ की, नया है, भगवती दुर्गा की साधना आरंभ की। उसने भगवती दुर्गा के 108 नाम की जो सतनामावली है, अष्टोत्तर सतनामावली है, ओम सती साध्वी भवप्रीता भवानी भवमोचन, यह जो मंत्र है पूरा का पूरा 108, उसका उसने पूरा चरण किया अनुष्ठान के रूप में। उसने सोचा कि चलो मैं इक्कीस सौ इसका जप करता हूँ और रोज़ वो सौ सौ जप कर रहा है, ग्यारह हज़ार जप करता हूँ, वो ग्यारह हज़ार जप कर लिया और संकल्प लेकर के कि भगवती की प्रीति के लिए, भगवती की कृपा प्राप्ति हेतु, मेरे सभी पापों के क्षय हेतु, सभी दोषों के समन हेतु मैं भगवती के इस 108 नाम का पाठ करने का संकल्प लेता हूँ, या एक मैं इतने दिनों के भीतर इतना पाठ पूर्ण करने का संकल्प लेता हूँ। संकल्प लेकर के बैठ गया वो भगवती के सम्मुख, नित्य नियम से वह जो है जप किए जा रहा है, उसका जप पूर्ण हुआ। अब उस जप से जब नियम से नियम को मानते हुए जब इस अनुष्ठान को पूर्ण करेगा भगवती की कृपा की प्राप्ति हेतु और इन सभी के, तो जो उसका संकल्प रहेगा जब वह पूर्णाहुति करेगा, यज्ञ हवन इत्यादि किया या हवन नहीं भी करता, केवल जप किया, भगवती को समर्पित करते गया, अंतिम समर्पण जब हुआ उसके पश्चात यह निश्चित है सौ प्रतिशत कि भगवती की योगिनियों के द्वारा वह सभी ओर से रक्षण को प्राप्त करेगा। ध्यान रहे, योगिनियाँ जो भगवती की योगिनियाँ हैं, उनकी सहचारिकाएं हैं, वो किस प्रकार से सहायता करेंगी। साधक नया है, उसे तंत्र क्षेत्र का ज्ञान नहीं है, लेकिन जब योगिनियों का आवाहन हो जाएगा, जब वो कृपा करेंगी, तो वो उसे तंत्र क्षेत्र में या फिर उस प्रकार की ऊर्जाओं का उसे आभास करवाएंगी, उसे स्वप्न के माध्यम से, या जब वह अर्धनिद्र की अवस्था में होगा। अर्धनिद्रा यानी कि जिसे हम लोग शिव की अवस्था कहते हैं। भगवान सदाशिव का नेत्र कैसा रहता है, फोटो में बनाते हैं ना, देखते हैं आप लोग, आधा खुला हुआ, ऐसा लगता है कि वो नशे में है। वो अर्ध चेतन की अवस्था है, वो ऐसी अवस्था है जिसमें कि भौतिक दुनिया और आध्यात्मिक दुनिया जो दोनों के बीच की सृष्टि है, दोनों का जो एक बोला जाए कि जाने का रास्ता है, मार्ग है, वो दोनों दृश्यमान होता है उस समय में। सामान्य भाषा में इसे समझ लीजिए। शिव, शिव की अवस्था तो काफ़ी उच्च है, वो तो परम ब्रह्म परमेश्वर है, लेकिन एक समझाने के लिए बात। तो आप किसी भी चीज़ को फील कब करते हैं साधना के क्षेत्र में, जब इस अवस्था में होते हैं ना, आप पूरे तरीके से जगे होते हैं ना पूरे तरीके से सोए होते हैं, तो अर्ध निद्रा की अवस्था में आपको चीज़ों की अनुभूति होती है कि कोई देवी आई आपको स्पर्श करके गई, देवी का सिंह आ गया यानी शेर आ गया आपको स्पर्श किया, जीभ से चाटा, आपका पूरा गाल भींगा हुआ महसूस होगा पूरे तरीके से। यह अनुभव होते हैं, वास्तव में होते हैं यह चीज़। तो इस अवस्था में आपको अनुभव होने आरंभ हो जाएंगे। अब यहाँ पर जब यह सब चीज़ें आरंभ होंगी तो यहाँ दो काम होगा। साधक इस चीज़ को और अधिक जानने के लिए या तो तंत्र ग्रंथों का अध्ययन करेगा, वो चाहेगा कि यह जो शक्तियाँ हमारे पास आ रही हैं या जो कुछ भी यह माया का खेल अब शुरू हुआ है इसे मैं समझूं या इसे मैं और जानूं और सही तरीके से जानूं। अब और जानने के लिए या तो वो ग्रंथों का अध्ययन करेगा, अभी के समय में यूट्यूब को देखेगा, मैगजीन्स को पढ़ेगा, तंत्र के जितने मैगजीन्स आते हैं उन सभी को पढ़ेगा, देखेगा, प्रयास करेगा कहीं से ये चीज़ें प्राप्त हों, लोगों के अनुभवों को सुनेगा। एक यह तरीका हुआ। दूसरा हुआ, इन सभी को सुन करके भी वह किसी एक निष्कर्ष पे नहीं पहुंच सकता, क्योंकि यह चीज़ें प्रत्येक व्यक्ति के साथ अलग-अलग तरीके से हो सकती हैं। सुनने के पश्चात वह किसी ऐसे व्यक्ति के पास जाना चाहेगा जो इन चीज़ों को जानता है, तो किसके पास जाएगा, जो उस क्षेत्र में हो, इसके विषय में उसको जानकारी हो। जब ऐसे व्यक्ति के पास वह जाएगा और बताएगा कि हाँ मेरे साथ यह चीज़ें होती हैं, अगर वो व्यक्ति सही हुआ तो वह सीधा सा यह बोलेगा कि देखो अनुभव में मत फंसो, आप जो है इन चीज़ों को करते रहो, भगवती की कृपा आपको प्राप्त हो चुकी है, स्पष्ट है यहाँ पे आप इतना साधना किए हो, स्पष्ट है कि उनकी कृपा प्राप्त है, लेकिन भौतिकता में मत उतारो। कृपा का भौतिकता के साथ में आप सम्यक संबंध जो स्थापित कर देते हो उसे मत स्थापित करो। यह मत बोलो कि कृपा प्राप्ति हुई है तो मेरा कर्ज मिट जाए, कृपा प्राप्ति हो गई है तो अब मुझे दिव्य दृष्टि प्राप्त हो जाए, कृपा प्राप्ति हो गई है तो मैं जिससे प्रेम करता हूँ वो मेरे से प्रेम करने लग जाए। भौतिकता के साथ जब आप संबंध स्थापित करते हो ना अपने इन सभी साधना के प्रभावों का, तब आप वहाँ से क्षीण होने लगते हो। आपके जब मनोकूल कार्य नहीं होते हैं, आपको लगता है कि मैंने यह साधना की, पहले आपने नहीं सोचा था, लेकिन जब आपको पता चल गया है कि कृपा प्राप्ति हो गई, अनुभव होने लगे, उसके पश्चात आप यह आशा करते हो, यह उम्मीद करते हो कि यह शक्तियाँ मेरे इस कार्य को करें। अब आप यहाँ पे पहले निष्काम थे, भगवती की भक्ति में थे, उनकी कृपा प्राप्ति में थे और उनके अनुसार अपने जीवन को चलाने में थे, लेकिन अब आप नहीं हो। अब आप चाहते हो कि मैं जो चाहता हूँ वो हो, मैं जिसे पाना चाहता हूँ उसे पाऊँ, वो क्या चाहती हैं उनसे आपको मतलब नहीं है। तो यहाँ पर आप, आप जो है कहीं ना कहीं क्लासिफाइड हो रहे हो, किसी चीज़ का वर्गीकरण कर रहे हो कि मुझे ये ये चीज़ें चाहिए, मुझे यही चाहिए प्रॉपरली, और आप उसको लेकर के आप संकल्पित होने लगते हो। चीज़ें यहीं से बिगड़नी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि उसके पश्चात जब आप क्लासीफाइड कर लेते हो तो वो जो देने वाली होती हैं वो ना दे करके आपकी चीज़ों के कारण से अब अनबन शुरू होगी। देवी देवता कैसे बंधेंगे? अब जब ये अनबन शुरू हो जाएगी उसके पश्चात अनुभव भी आपका कम होने लगेगा, आप फ्रस्ट्रेट होने लगोगे, आपका विश्वास डगमगाने लगेगा, आप उन्हें उलाहना देने लगोगे कि इतना सेवा किए, इतना हवन किए, इतना पैसा बर्बाद हो गया मेरा, क्या दिए आप मुझे, प्रेमिका थी छोड़ के चली गई, इस नौकरी के लिए इतना मेहनत की थी, नौकरी नहीं मिला, उम्र पार हो गया। अनेकों प्रकार से आप उलाहना दोगे उन्हें, उन्हें कष्ट नहीं है, आपके इष्ट को कष्ट नहीं है, लेकिन उनकी जो सेविकाएं हैं, परिचारिकाएं हैं, जो इस लोक में उपस्थित हैं, जो हमारे वातावरण में रहती हैं, जो सबसे तीव्र रूप से रिस्पॉन्ड करती हैं आपकी चीज़ों को, वो कुपित होंगी, वो दंड देंगी। एक तरीका, यह बंधन नहीं हो रहा है अभी, यह दूरी हो रहा है, एक दूसरे के साथ दूरी बन रहा है, अनुभव कम हो जाएंगे आपके उलाहने के कारण। और आपको फिर क्या होगा, फिर किसी दूसरे तीसरे व्यक्ति से पूछोगे कि ये ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। अब कोई उसमें अधपक्का आदमी होगा, बोल देगा देवता बांध दिए गए हैं, देवता बंधन में आ गए, इसलिए आपकी चीज़ें नहीं हो रही हैं, आपका अनुभव कम हो गया। और जब आप इन सभी चीज़ों को सुनोगे कि हाँ अनुभव कम हो रहे हैं क्योंकि हमारे देवी देवता, हमारी जो शक्ति जागृत हुई थी उसे बांध दिया गया है, फलाना तांत्रिक दस तरीके का बवंडर बन जाएगा, फिर आपको एक नया साधना दिया जाएगा कि आप इस साधना को करो। अब जिसके कारण आपको इन सभी चीज़ों की प्राप्ति हुई थी, उस चीज़ को छोड़ करके, उस साधना को छोड़ के, उनसे संबंधित साधनाओं को छोड़ के, उस विषय को तो आप पूरा छोड़ दिए क्योंकि जानकारी ही नहीं है, जानकारी है ही नहीं तो करोगे कहाँ से। अब आप उन चीज़ों को छोड़ करके एक नई चीज़ में प्रवेश करके, जो कि किसी ऐसे व्यक्ति के दिया द्वारा दिया गया है आपको, जो कि आपको यह बोल रहा है, ये कन्विंस कर रहा है कि आपकी शक्तियाँ बांध दी गई हैं, आपके जो अनुभव थे वो इसलिए बंध गए क्योंकि किसी ने आपके ऊपर तंत्र विचार कर दिया।
और उसके पश्चात आप फिर भटकते जाओगे। वो बंधन कभी ज़िंदगी में नहीं खत्म होगा, क्योंकि बंधन तो कुछ था ही नहीं, आपकी मानसिकता में वह बंधन आ गई है। ठीक है, पहला ये चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ आते हैं प्रॉपरली जहाँ पर देवी देवता बंधते हैं किस प्रकार से। जब ऊर्जा का निर्माण हुआ किसी क्षेत्र के किसी साधक के द्वारा ऊर्जा का निर्माण हुआ, उसे सही गुरु मिले, योग्य गुरु मिले, उन्होंने तंत्र की प्रक्रियाओं को समझाया, तंत्र में प्रक्षेपण कैसे हो, होता है, ऊर्जा प्रक्षेपण का सिद्धांत कैसे है, तरीके अलग हो सकते हैं, शब्द अलग हो सकते हैं, टेक्निक एक ही होता है। टेक्निक एक ही होता है। क्या होता है? मंत्र की ध्वनि, तंत्र जो हम करते हैं उसमें क्या है, मंत्र, यंत्र और कुछ वनस्पति पदार्थ इत्यादि का सम्मिश्रण करके ऊर्जा को इस तरीके से एक तरीके से एक जगह इकट्ठा करना और इकट्ठा करके अपने मनोकूल वस्तु, मनोकूल भाव, जो इच्छा है उसके ऊपर डाल देना कि वह चीज़ एग्जीक्यूट कर जाए, यही है तंत्र। मारण का प्रयोग हुआ, किसी व्यक्ति के ऊपर मारण प्रयोग होता है तो क्या करते हैं, क्या होता है उसमें, वास्तविकता क्या है, उस व्यक्ति के शरीर की जो सूक्ष्म ऊर्जा है, प्राण ऊर्जा है, उसको देखा जाता है, कौन सी देवी देवता की ऊर्जा उसका रक्षण कर रही है, क्या है नहीं है। अब इधर में उस अनुसार पूरा प्लानिंग होता है कि हाँ ये ये चीज़ जो है तंत्र में हमें करना होगा, उसकी सुरक्षात्मक शक्तियों को कैसे हम कीलन करेंगे, वह चीज़ें हट जाएँ, यानी कि उनके सुरक्षा आवरण को हटाना है, पहले घर के देवी देवताओं को हटाना है, टेक्निकली समझिए, यानी कि ऊर्जा से ऊर्जा को हटाया जा रहा है, एक ऊर्जा को दूसरी ऊर्जा के माध्यम से पहले बंधन में यानी कि अवरोध उत्पन्न किया जा रहा है, ताकि जब उनके ऊपर हम ऐसा विशेष ऊर्जा चलाएं जिससे कि उनके शरीर की किसी भी पार्ट का, किसी भी अंग का काम करना बंद हो, उससे उनकी मृत्यु हो जाए, तो उस समय उनकी शक्तियाँ उनका रक्षण ना करें। तो ऊर्जा का प्रक्षेपण इस तरीके से किया जाएगा मंत्र के माध्यम से। जो तंत्र मंत्र यंत्र जितने भी यह सारी चीज़ें होते हैं उन सभी के माध्यम से पूरा प्रोसेस को करके ऊर्जा को ऐसे प्रक्षेपित किया जाएगा। प्रक्षेपण करने के पश्चात व्यक्ति की मृत्यु होती है। जो भी प्रोसेस है, आप इसे टेक्निकली जो भी समझ लीजिए, इस तरीके से यह होता है। इसी तरीके से जो यह बंधन डाला गया, बंधन कैसे कैसे हुआ, आपने अपने घर के जो मूल बात है उस पे आते हैं, मूल विषय में कैसे बांधते हैं। आपके घर के जो भी इष्ट देव हों, जो भी आराध्य देव हों, जिनकी पूजा आप पुश्त दर पुश्त कर रहे हैं, चाहे नया साधक हैं तो कुछ दिन तक किए हैं, दस साल पाँच साल किए हैं, एक साल किए हैं, शक्ति आपके समक्ष आपके परिवार में अंशात्मक रूप से हैं। आप सुबह शाम नियमित पूजन कर रहे हैं, अंग देवी देवता आकर के सेवा पूजा ले रहे हैं, घर में बढ़ोतरी हो रही है, आर्थिक रूप से आप संपन्न हो रहे हैं, सभी चीज़ें हो रही हैं। जब आपके किसी शत्रु के द्वारा तंत्र का प्रक्षेपण होता है, कैसे होता है, किन किन तरीकों से होगा, घर में जो सात्विक शक्ति हैं और घर के जो देवी देवता और पितृ हैं, उन सभी को किन किन चीज़ों से रोका जा सकता है। पितृ कितने तृप्त हैं, कितने कितना आपने पुण्य किया है उनके हेतु, वो कितना कुछ कर सकते हैं।
उनके हेतु जो है एक प्रयोग होगा। प्रयोग में क्या होगा, यही चीज़ होगा, ऊर्जा प्रक्षेपण का एक सिद्धांत चलेगा, एक मंत्र, एक तरीका चलेगा जिसमें कि संकल्प रहेगा और ऐसे बंधन मंत्रों का प्रयोग रहेगा, ऐसे पास मंत्रों का प्रयोग रहेगा जिससे कि उस ऊर्जा को कहीं ना कहीं निस्तेज किया जाएगा या उन्हें एक तरीके से निष्क्रिय कर दिया जाएगा ताकि वो आपके लिए क्रियाशील ना हो पाए, या आपके और उनके बीच में एक अवरोध डाल दिया जाएगा कि वो आप तक नहीं पहुंच पाएंगे। उस अवरोध को हटाने का कार्य भी आप, आपका ही है, वो आपको करना होगा, कोई ना कोई करेगा तभी होगा। क्योंकि आपको इस विषय में जानकारी नहीं रहती है या लोगों को जानकारी नहीं है तो उस अवरोध को हटा नहीं पाते हैं। अब जब यह चीज़ें होंगी तो आपके देवी देवता जो है वो आपके लिए हेतु कुछ कर नहीं पाएंगे। अब उसमें भी और अंदर जाते हैं, जो भगतवाल में हम लोग सुनते हैं कि वचन में बांधा गया है, भोग दे करके बांधा गया, ये सब क्या है? भोग देना क्या है? दो टॉफ़ी का लालच दे करके किसी बच्चे से काम करवाना एक चीज़ होता है ना, तो यहाँ क्या शक्तियों को लालच दिया जाता है? नहीं, वो वो वचन में बंध जाते हैं। जो मंत्र है, मंत्र क्या है? मंत्र एक वचन है। साबर मंत्रों में दुहाई, वचन, ये सब क्या है? इसके कारण वो इस मंत्र के आदेश के अधीन हो जाते हैं। कोई महाशक्तियाँ तो नहीं है ना, महाशक्तियों के आदेश के अधीन है, जिसमें कहा गया है कि महादेव की दुहाई, शिव गौरा की दुहाई, जो ये दुहाई दिया गया है, जो वचन दिया गया, मानने को विवश किया जा रहा है, तो वह विवश हो करके उनको ऐसे कृत्य करने पड़ते हैं और आपके देवी देवता वहाँ पर उन वचनों के कारण, उन मंत्र के आदेश के कारण निष्क्रिय हो जाते हैं। अब ये निर्भर करता है कि कितने समय के लिए, वो जो व्यक्ति प्रक्षेपण कर रहा है उसके ऊपर निर्भर करता है, फिर उसको हटाने की प्रक्रिया भी ऐसी होती है। तो ये सब बंधेंगे, ना कि यहाँ महादेव बंधेंगे, ना महाकाली बंधेंगे, ना ही आपके और हमारे भीतर इतनी क्षमता है कि इतनी बड़ी शक्ति का साक्षात मतलब कि वास हो सके। और अगर होगा भी तो उसे उसी प्रकार से जो है लोग बांधते और हटाते हैं या करते हैं। तो बंधन यहाँ पर देवी देवताओं का एक तरीके से अगर आप बोल रहे हैं तो देवी देवताओं का बंधन संभव है, बिल्कुल है और होता है, लोग करते हैं, लेकिन तरीके अलग अलग होते हैं, चीज़ें अलग अलग होती हैं। और इसमें मुख्यतः जो होते हैं लोक शक्तियाँ होती हैं, अंशात्मक शक्तियाँ होती हैं, ना कि साक्षात महादेव को कोई बांध सकता है, ना साक्षात महा, इतनी क्षमता आप में हमारे किसी भी तांत्रिक में अभी के समय प्रकट रूप से वो नहीं, जिनके पास है वो करेंगे भी नहीं। महा भगवान शंकराचार्य जो साक्षात शंकर हैं, उन्होंने बहुत सारी जगहों पर किलन किया है, वैसे उग्र शक्तियों को किलित किया है ताकि दुष्प्रभाव ना हो। अभी के कली काल में मनुष्य जो है उसका दुष्प्रयोग किया करते थे, तो उसके हेतु उन्होंने किलन किया है। तो वहाँ पर एक सद्भाव था और उतने सक्षम थे। अभी के समय में इतना सक्षम कोई व्यक्ति अगर है भी तो वो ऐसे नहीं कर देगा, ना ही वो सभी के समय प्रकट रूप से आएगा कभी। तो सभी चीज़ों की एक सीमा है। तो बंधन होता है लेकिन इस तरीके से होता है, और काट भी जब होता है तो उसी तरीके से। अब किसी व्यक्ति के देवी देवताओं का बंधन कर दिया गया, इतना सक्षम तांत्रिक रहा, जब वो कर दिया, तो जब आपको पता चले वास्तव में कि हाँ यह वास्तविकता इस तरीके का कृत्य किया गया है, तो क्या करना चाहिए? देव शक्ति कहाँ से प्राप्त होती है? देवताओं को शक्ति कहाँ से प्राप्त होती है? जो आप यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं, तो इसलिए मैं कहता हूँ बार बार कि महीने में एक हवन तो अवश्य करें। कितना भी बड़ा बंधन होगा, आप जैसे कि भगवती आपकी इष्ट हैं और आपकी कुल देवी हैं, और आपको पता चला कि ठीक है तांत्रिक ने बलि भोग इत्यादि दे के कोई बहुत बड़ा कृत्य करके उनको बंधन में ले लिया, अपना पूरा ताकत लगा दिया है इस तरीके के कृत्य को करने में, है बिल्कुल तंत्र में सब चीज़ें, ऊर्जा का अपना एक सिद्धांत है आपके तंत्र के मार्ग में। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए? सीधी सी बात है कि आपका डीएनए उस उन कुल देवी से संबंधित है, आपके भीतर जो रक्त के कण हैं उस जगदम्बा के कृपा से है, जो वो अंशात्मक रूप में आपके परिवार में उपस्थित हैं। तो चाहे कोई कितना भी कुछ कर ले वो तो जुड़ा रहेगा। और जब आप उस रक्त मांस से बना हुआ अपने शरीर इस पिंड के माध्यम से आप उन देवी के हेतु हवन करेंगे तो उससे उत्पन्न ऊर्जा चाहे कितनी भी बड़ी शक्ति हो, कितना भी बड़ा बंधन हो, एक समय आएगा कि वह टूट जाएगा, नहीं रह पाएगा। लेकिन आपको करना पड़ेगा। हाँ, उसमें सहयोग आप ले सकते हैं कि हवन में आप संकल्प लेंगे कि हम महादेव का कर रहे हैं इस हेतु कि हमारी कुलदेवी का बंधन हटे, हम भगवान भैरव का कर रहे हैं इस हेतु कि हमारी कुलदेवी जो है वह बंधन से मुक्त हो, अविचार कृत्य प्रयोग इत्यादि के जो भी वचन हैं उन सभी से मुक्त हों और घर में पुनर्स्थापित होकर के शक्ति हमारे उनकी शक्ति और ऊर्जा हमसे पुष्टि को प्राप्त करे और हमारा कल्याण करे। तो आपको यहाँ बहुत सारी चीज़ों का ध्यान देना होगा, लेकिन इनिशियल स्टेज यही होगा, हवन के माध्यम से और अत्याधिक हवन के माध्यम से, पुष्टिकारक हवन के माध्यम से, पौष्टिक कर्मों के माध्यम से आप उनको मुक्त करा के स्थापित करोगे। और पुनः पुनः उनका फिर कुछ ना हो, इस प्रकार के कृत्य ना हो, तो घर का बंधन मंत्रों के माध्यम से, तंत्रों के माध्यम से, वैसे तंत्रोक्त किलों के माध्यम से, ताकि कोई ऊर्जा फिर पुनः ऐसा प्रयास ना करे। और जब आप इन चीज़ों में और आगे बढ़ोगे, जब चीज़ों को समझने लगोगे कि भगवती का स्वरूप क्या है, तो मैं बार बार बोलता हूँ शक्तिपीठ की साधना, उनकी अंग विद्याओं की साधना करके शत्रु के द्वारा किए जा रहे हर विचार कर्म को हमेशा के लिए नष्ट कर दो। शत्रु में वो क्षमता ही ना रहे, तो अपने आप को आप सबल बनाओ इन सभी चीज़ों को जान करके सही तरीके से, तो फिर चीज़ें अच्छी से होंगी। आशा करता हूँ आज का यह वीडियो आप सभी के लिए लाभप्रद होगा। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।